हेलो दोस्तो तो कैसे आप सब आप सब का स्वागत है अपना स्वीट सा यूटूब चैनल स्पीड लड़नी में दोस्तो आज हम लोग परने वाले हैं राइट सर्कूलर साइलेंडर के बारे में जिसे हिंदी में कहा जाता है लम विरित्तकार वेलन यह क्या होता है है इसको आज हमनों डीटेलिंग के साथ जाने है इसके watch जो एरिया का वर्द्रियम का फॉर्मूला होगा इसको आज हमनों अच्छा से ड्राइव करेंगे तो देखिए राइट एंगल ट्रेइंगल राइट सेर्कूलर साइलेंडर क्या होता है छैसे देखिए इसको बनाने का तरीका है, दो लाइन केज़े, इस तरह दो लाइन केज़े, बुर्भबर सोडी, च्राली, सोडी, मैं च्री ऐगारी च्री बोल रहा हूं, था टो अंच iki स क seulement ने को बनाने का तरीका होता है, इस तरह यहां कर लीजिजे, यहां से इस तरह कर लिजे, गया लीचे भी उसी तरह कड़ेंगे, यहां इस तरह और यहां इस स्थरह, इस तो इस साइप को यह साइडर से चबहें ना जो आपके घर में गेस साइडर होगा विए उसी साइप का है या चौल रखने का ड्राम होगा वह जहाने साइज गया उसी तरहका है तो इस कर्व एरिया हो यह क्या है कर्व एरिया कब मुद्धिन हो ना रिश्वाला ही भी है मिरे एट तो एरिया है थो गया करव एरिया सथी का आज अमयोने ट्राइब करिँए उस से पहले आपको में फोछी अच्छा से दिखा देता हूं कि देखT क्या हैं लोग को जैसे माली जी मेरे पास पेपर है कि इसको फिगर को थोड़ा और बढ़ा करें मैं बनाता हूं कि फिगर को थोड़ा बढ़ा करके बनाना होगा कि यह हो गया इस तरह यह पुचक यह हो गया है तो देखिए यह पेपर है देख लिए अगर हम इस पेपर को इस तरह से फॉल्ड करें इस तरह से अगर हम लोग fold करेंगे इस paper को देखिए यह paper है इस तरह से अगर हम लोग इसको fold करेंगे तो किया right circular cylinder के जैसा बन जाएगी cylinder step का बिलकुर बन जाएगी बनेगी ना सबसे पहले paper कैसा था इस तरह था इसको हम लोग ने fold किया फॉल्ड किया तो यह क्या बन गई राइट सर्कुलर साइलेंडर बन गई साइलेंडर सेप का जेख सकते हैं राइट सर्कुलर साइलेंडर सेप का यह बन गई है तो देख लिए सबसे पहले सबसे पहले यह पेपर कैसा था सबसे पहले यह पेपर कैसा था इस तरह था बराबर सबसे पहले पेपर इस तरह था जब हम लोग इस पेपर को फॉल्ड किये तो यह क्या बन गई राइट सर्कुलर साइलेंडर बन गई बराबर पॉत यह जो है यह क्या है रैट अंगल है व सब्सक्राइट आँ when you are a गेरट आप जानते हैं रेट यह भडा जो साइड है यहां से यहां तक ए लंबाई मालिल है कि अर बी है शो घिरट कार मारा को प्लेख आरियाaker निकालना जानते हैंद तो इसक्यों निकाले तो क्या होगा रेटेंगल का अगर एरिया निकाले तो क्या होगा एल इंटू बी हो जाता है इसी तरह यह इस रूप का है लंबाई कितना है यह इस रूप का है इसको हम लोग ने इससे करके फॉल्ड किया इसको हम लोग ने इस तरह से फॉल्ड किया जब हम लोग ने इसको इस तरह से फॉल्ड किया जो यह लंबाई है ना यहां से आता कि लंबाई ध्यां से देखिए इसको यह लंबाई को हम लोग ने इस तरह से फॉल्ड किया देखि इदो लंबाई को हम लोगने किया तो देखिए धि insanlar नमबंग ने जब वंगय तौर सेउर्कल टाइप का बन गई तो सरकल का क्या हो जाएगा एल इस इगल टू क्या हो जाएगा तो पाइए र होती सरकल का सिर्कूंफेरंस है आप यहां से यहां तक कि आर को होते बोलते हैं रेडियस समझ वे आ गया तो आप देखिए यहां बी क्या है हम लोग नहीं इसको पगड़ा ऐसे करके फॉल्ड किया तो यह गोला बाला भाक्या बन गई सरकल का सिर्कूंफेरंस और यहां देखिए यहां से यहां तक कि हाइट आप जो साइलेंडर को जो हाइट है वही तो बी है ना देखिए साइले साइलेंडर का हाइट है वही भी है तो इसलिए हम लोग लिख सकते हैं यहां बी क्या है सालेंडर का हाइट है है समझ गया है तो हम लोग सिंपल ही यहां पुट कर सकते हैं 2 πい r into h 2 πい r into h हम लोग ने यहां किसका area निकाल classes 2 पाट का area निकाले था L into यह किसका area है इसको हम लोग ने fold किया तो देखिए समझ लिजिए एठो area यह एठो area है यहां जो area है एठो area है जब हम लोग इसको fold कर रहे हैं देखे ध्यान से तो एठो area क्या बन जाती है एक curve बन जाती है देख सकते हैं एठो area एक curve बन जाती है अभी हम लोग में यह 2.rH जो निकाला वो कहां का area होना चाहिए यह सिरिफ curve का area होना चाहिए तो हम लोग ने यहां लिखेंगे हम लोग क्या लिखेंगे कि cylinder का जो curve का area है curve जो surface है एठो curve surface का area कितना होगा एठो curve surface का area कितना हो जाएगा area of curved surface 2.rH आपको बिल्कुल ही किलिए समझ में आ गया होगा जो अब हम लोग 2.rH निकाले वो कहां का area है एठो curve जो बहुपला पोशन है इठो पोशन इसका ही area 2.rH है R क्या है यहां से इसकी center से इसकी center से यहां तक की दूरी को क्या कहेंगे R कहेंगे तो आपने यह area निकालना सीख लिया तो आप ध्यान से आप देखिए कोई भी circle है देख लिजे कोई भी circle है उस circle का जैसे कोई भी circle है circle है यह radius R हो गई तो किसी circle का area क्या होता है किसी भी circle का area π.r square होता है होता है कि नहीं कोई भी circle हो उसका area कितना होगी π.r square होगी यहां कितना circle है अगर माली जीए आपके पास कोई ऐसा drum है जो चावल रखने वाला drum जो उपर से भी बंध हो और नीचे से भी बंध हो उपर से भी बंध हो और नीचे से भी बंध हो तो उसका जो area किया हो जाएगी क्योंकि नीचे का भी circle का area लेना होगा उपर का भी circle का area लेना होगा तो एक बार नीचे के लिए एक बार उपर के लिए तो इसलिए total area निचललेंगे अगर total area निकालेंगे हम लोग silentr का total area यह हुई सिर्फ कर्व area यहा दो circle है, दो circle का area अलग-अलग हुआ, तोटल area, total area total area क्या है total area क्या है देखिए, एक curve area अगर येठो दोनों भाग अगर बंद है, दोनों भाग अगर बंद है, तो क्या लिखेंगे, 2 pi r h, एक curve area हो गया अब total area, माली जी अगर दोनों भाग बंद है, तो एक भाग के लिए इठो, फिर एक भाग के लिए इठो pi r square sorry 2 pi r square मैंने ये 2 क्यों दिया अगर दोनों भाग बंद है total area, ये cylinder है, उसका total area कितना है, एक curve वाली area हो जाएगी, एक curve वाली area एक a portion का और एक a portion का area हो जाएगी समझ दीजे, एक a portion का area और एक a portion का area जब ये ऐसे करके ढखा हो जब ये ऐसे करके किसी से ढखा हो इधर भी ढखा हो, माली जे कि ये सिर्फ एकी तरफ से ढखा है सिर्फ इधर से ही ढखा है भूआ है इदर से खुला है तो हम लोग से टो तो टल अरिया हो गया शिर्फ एक तरफ से खुला रहें तो हम लोग क्या लिखेंगे इसलिए एक तरफ खुला इसका एरिया होगा नार हो जाग जा कि यह तो एड आ करफ एरिया तो होगा यह इक्य त तरफ से खुँला है तो एक तरफ से खुला लेंगे धैज सि ऐकी तरफ का मधा जो सर्कल का एरिया है वहीं ले लेंगे और ऊपर वाला करना है तो उसको नहीं लएगे आपको सभ़म्ज में आ गया तो आप हम लोग दूसरा टरम देखेंगे लोग दूसरा टरम क्या है आप लोग इसको अच्छा से कोपर में और डाल कर लीज़े कि ये फॉर्मूला किस तत्रह बना आप हम लोग दूसरा टरम क्या देखेंगे देखिए क्या देखेंगे हम लोग वोलियम देखेंगे वोलियम वोलियम क्या होता है इसका वोलियम क्या होगा यानि आयतन क्या होगा आयतन क्या होगा देखिए आयतन बराबर क्या होता है लंबाई आयतन बराबर क्या होता है लंबाई गुना चोड़ाई गुना उचाई यहां वोलियम बराबर क्या होता है लंबाई चोड़ाई और उचाई लंबाई और चोड़ाई को क्या बोलते हैं लंबाई और चोड़ाई को क्या बोलते हैं छेत्रफल यानि एरिया छेत्रफल इंटू उचाई ध्यान से देखिए आयतन बराबर क्या होता है लंबाई गुना चोड़ाई गुना उचाई से आयतन निगलता है जो लंबाई और गुना चोड़ाई है इसको क्या कहते गुना उचाई लंबाई चौड़ाई क्या हूग्या चेथरва लिखा यंग किया थो गया। इस लिए लंबाई गुला चौड़ाई हो गया। न उचाई यहां इसके साथ अगर आयतत लेकर चे फल चकी खेत्रे यानि एरिया एर्या यहां का है यहांसर देखिए ध्यान से ठीस सरकल रहें यहां का एरिया कि आपकट करकल्या कि दांगोगा फंट को बने डिया में लेना है और इसका थाइच लिना है तो हाइट क्या है टैशल्त का area कितना हो गया 50 आर स्कूर ऑगे तो एरिया निगल गया पाइं हाई जी एफ सकते हैं इसलिए इसका formula क्या बन गया पाई आर स्क्वेर एच जो cylinder है circular cylinder है उसका जो volume कितना होता है पाई आर स्क्वेर एच होता है इसको आप लोग अच्छा से note down कर लिजे अब हम लोग चल रहे हैं अब हम लोग चल रहे हैं जैसे इसको बनाने कुछ example कर लेते हैं पहले मालीजे की एक number example है आपको कौन सा area लिखना है find find curve this अब कर्फ सार थेस्ड़ का एरिया निकालना है का अ Secular cylinder है आपको कर्फ सिर्फस का एरिया निकालना है जाहां ूपको दिदी और गया है कि आरे इसेकल टूlos लिटर एसेक्रटude कर्व लिए कॉज़़ग अब शिलभी सिर्फसनले cotton मितलब सब्सक्राइब निए कि नुए करण आर्छ होता है अबराबर है अच्छ की नए बीटू है कितना हो जाएगा एड़ंगा यहँ पायी हो जाएगा ड़ंगा हो जाएगा दिऑ्ट आदित ही सकते हैं होता है य Спीसिताइगर में आपको में लो다면 मैं आपको वोलियम यानि आयतन निकालने वोलू अगर मैं आपको दे दू अगर आयतन निकालने वोलू तो आप लिख लीजिए पाई आर इस्पेर एच मैंने आपको अभी पढ़ाया है है तो हो गया तू की आर की विलीव टू हो गया स्कूर इंटू एच के विलीव भी टू है तो वोल्यम कितना है दो दूनी दो के उपर पावर चार हो जाएगा इंटू हो जाएगा 8 पाइं हो जाएगा और आप समझ गया है कि एट पाइंट मीटर क्यों कि समझ गए तो यही हुआ यही हुआ यही हुआ राइट एंगल ट्रेंगल राइट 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 सर्कूलर साइलेंडर से जुरी हुए कुछ महत्पुरूल जानकारी और आपको यह वीडियो अच्छा लगाए तो लाइक किजिए सब्सक्राइब किजिए और सेर किजिए अन्यवाद